वानी कपूर जिन्होंने घुंघरू गाने में ऋतिक के साथ खड़े होकर ताल से ताल मिलाया था, वो शुरुआत से ही डांसिंग में खुद का नाम कमाना चाहती थी। वानी जानती थी कि वॉर मूवी में Bollywood के दो बेहतरीन डांसर्स hrithik roshan और टाइगर श्रॉफ है, और ऐसे में उन्हें भी मूवी में अपनी डांसिंग स्किल्स की तारीफ निकलवानी थी, जिसके लिए वो पूरी तरह से तैयार थी। वानी ने एक इंटरव्यू में Remark भी दिया था कि I stand no chance in front of them, I don't think anyone will look at me, I think I will get lost between them और will be in the background. इससे साफ पता चलता है कि वानी जानती थी कि उन्हें बहुत सी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, तो उन्होंने तुषार कालिया जो कि कोरियोग्राफर थे उन्हें कह दिया था कि वो बिना बॉडी डबल के पूरी कोरियोग्राफी खुद इम्प्लीमेंट करेगी। हम आपको बता दें कि गाने में सी वाई आर व्हील और एरियल रोटेटिंग पोल दोनों यूज़ होने वाले थे एक पार्ट में। इन दोनों पर खुद को बैलेंस करना तो डिफ़िकल्ट था ही, मगर उससे भी बड़ा चैलेंज था कि वानी खुद को इन पर चक्कर आने से कैसे बचाएंगी। उन्हें पूरे तीन महीने लग गए थे फाइनल शॉट देने में, जिसके बीच वो कई बार इस पोल से चक्कर खाकर गिरी थी। और ये यूं ही नहीं था, सेट्स से टोटल चार बार खबर आई थी कि वानी को इंजरीज हुई है क्योंकि वो डांस करते करते गिर गई है। तुषार ने खुद ने कहा था, it's one of the most difficult songs I have ever choreographed. Tushar ने कई बार पॉइंट भी किया था कि वानी को ब्रूसेस आए हैं और उन्हें अब इससे बॉडी डबल के साथ करना चाहिए, मगर वानी पक्की थी। उन्हें hrithik roshan के साथ डांस करने का मौका मिल रहा था, तो वो इस चांस को किसी भी हाल में जाने नहीं देना चाहती थी। और रिजल्ट्स तो आपके सामने है ही। परफेक्टली वानी ने मूवी के इस गाने में सबका दिल जीत लिया था। वॉर मूवी और Pathaan movie obviously Yash Raj spy universe की इंडिपेंडेंट मूवीज है जो कि रोहित शेट्टी के कॉप यूनिवर्स को चैलेंज कर रही है। मगर क्या आप जानते हैं कि मेकर्स किस चीज़ पर दे रहे हैं सबसे ज़्यादा ध्यान ताकि ऑडियंस को मिले कमाल का व्यूइंग एक्सपीरियंस? हम आपको बता दें कि वॉर मूवी का क्लाइमैक्स सीन आर्कटिक सर्कल पर शूट हुआ है। ये पहली ऐसी इंडियन फिल्म थी जिसमें डायरेक्टर ने आर्कटिक सर्कल की आइस तक जाने का रिस्क उठाया था। तो दोस्तों, आप कितने एक्साइटेड हो इस फिल्म को लेकर, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।